मियामी ओपन क्वालिफायर डेनियल कॉलिंज ने मंगलवार को वीनस विलियम्स को जे लेना उस्त पैनकों के साथ सेमी फाइनल मुकाबले में स्थापित करने की अपील की डेनियल कॉलिंज ने जीवन भर के प्रदर्शन का उत्पादन किया और बुद्धवार को डबाल यूटिय मियामी ओपन में एक सर्वशक्तिमान जटका लगा जिससे वीनस विलियम्स ने सेमी फाइनल तक पहुँचने के लिए 6 रेंड दो चेरा एंड तीन सेकेंड शिकस्ति 24 वे वर्शी एक वालिफायर में सिर्फ एक पेशवर खिलाडी के रूप में और दूसरी बार की बिसकेन में उनकी पहली उपस्तिती में यह एक अगभुत प्रयास था कोलिंज ने शीश दस खिलाडियों को हरा कर दो प्रयासों में यह पहला मौका दिया है और विश्व की नंबर एक नंबर पर भी विलियम्स को मिलना संभव होगा क्यूंकि कोलिंज को फ्रेंड चोपा चैंपियन जे लेना उस था पिनकों के साथ गुरुवार को एक जगेह के लिए एक बैठक मुहया कराने के योग यह नहीं था शनीवार के फाइनल में विलियम्स ने कहा मुझे नहीं लगता कि यह टेनिस की मेरी सबसे अच्छी राथ थी लेकिन वे ऐसा शौट नहीं था जो वह नहीं बना सके वह बहुत अच्छी तरह से और आक्रामक रूप से खेला और वह हर शौट के लिए चला गया और यह उतरा कोलिंज के वले कैसे खिलाडी की जीत के साथ खुश था जो उसने मूर्ती पूजा की थी कोलिंज ने कहा पहली बार मैंने लौकर रूम में शुक्र को देखा था मैं लगभग रोया कोलिंज ने कहा वह मेरी पसंदीदा खिलाडी रही है इसलिए मुझे इस बारे में अपने सिर को लपेटना मुश्किल लग रहा है पहले से अंदेकरित कोलिंज एक फ्लॉरिडा देशी जो 2017 को समाप्त 166 पर रहा था लेकिन इस टोर्नामेंट मैं दुनिया में इतरानवे वे सर्वश्ष्ट खिलाडी के रूप में आया निश्चत रूप से मार्च को याद रखना है वाइल्ड काड के रूप में वें इंडियन वेल्ज में 16 के दौर में पहुंच कई और क्वालिफाइन के माधिम से आने वाले अंतिम चार रनों के शांदार प्रदर्शन के साथ यहां तक बहतर रहे हैं इससे पहले क्वालिफाइर ने मार्यन बतोली ने पिछले आठ में अपना सर्विश्ष रेष्ट प्रदर्शन किया था विल्यम्स के तीनों के लिए 6 माचों खेलने के बावजूद कोलिंज ने इस मुठपीड में अपने अमेरिकी प्रतीद्वन दी कोलिंज के लिए 6 गंडे 58 मिनिट और विल्यम्स के लिए 7 गंडे 22 से 24 मिनिट का मादा किया हाला कि अनुभवी विल्यम्स की तुलना में 24 वर्शिय के लिए कोई कठोर परीक्षा नहीं होनी चाहिए जिन्होंने इस स्थर तक पहुँचने के लिए अपनी लड़ाई लड़ी थी 32 मैचों में किकी बर्टेंज के खिलाफ मारा राथन 3 सेटर में 3 मैच पॉइंट बचाए थे कोलिंग्स को परिशान करनी के लिए माफ किया जा सकता है फिर भी यूनिवसिटी ओफ ग्विजनिया के माध्यम से स्थना तक की पढ़ाई करने वाले जिन्होंने 3 सीजनों में 2 NCAA कॉलिज के एकल खिताब का दावा किया नए ब्लोकों से बाहर घूमते हुए और एक 3 रंड शूनिय की बढ़त में आसानी के लिए शुरुवाती ब्रेक पकड़ा विलियम्स पीछे की ओर था और सेट में खुद को रखने के लिए एक ग्रिंट 4 सेकेंड दो ब्रेक पॉइंट बचाए लेकिन कॉलिंज आविश्वसनिय था विशेश रूप से अदालत के पीछे से उसे मारना सर्वोचक्रम था और जब वह फिर से टूट गई इस समय एक शांदार लौप के लिए धन्यवाद पहला सेट बंद कर दिया गया था यहां एक उत्सा ही भीड की उमीद की की साथ बार के ग्रेंड स्लेम विजेता विलियम्स ने तुरंट जवाब दिया लेकिन ऐसा प्रतीत होता है कि वह दबाव मुक्त प्रतीद्वन्दी रहे जो लगातार हमला करना जारी रखता था और जल्द ही विलियम्स को एक बार टूट गया था जब सेंतीसवर शिय की सेवा उसे फिर से दोहराते हैं तो कॉलिंस फिनिश लाइन देख सकता था